आज के टाइम में भी किसी बीमारी को अगर कोई डॉक्टर सही नहीं कर पाते या फिर उनके पास इस बीमारी का इलाज नहीं होता, तो आज के टाइम में भी पेरेंट्स यही सोचते हैं, चलो एक बार हम अपने बच्चे के ग्रह नक्षत्र वगैरह दिखा लेते हैं, यानी कि तांत्रिक के पास चलते हैं जो कि तंत्र मंत्र करते हैं और वो उन्हें यह लगता है कि हमारी शक्तियों से सामने वाला ठीक हो सकता है, तो उसके पास लेकर जाया जाता है और शायद ये तांत्रिक उसे ठीक भी कर सकता है। मानो या ना मानो, हर किसी के दिमाग में ये थॉट जरूर आता है और ऐसा ही एक थॉट shetty family को भी आया था। shetty family ने भी यही सोचा था जब उनके घर में सबसे छोटे बच्चे यानी कि bhaskar के बेटे की तबीयत इतनी खराब हो चुकी थी, कोई भी दवाई उस पर असर नहीं कर रही थी, तब shetty family ने एक एस्ट्रोलॉजर की मदद ली। फिलहाल उस शख्स ने इस लड़के की जिंदगी तो बचा ली, लेकिन जब से वो शख्स, वो तांत्रिक इस shetty family की जिंदगी में आया तो इनकी familyu पूरे तरीके से तबाह हो चुकी थी। दरअसल ये case लालच और extra marital affair का एक ऐसा मिक्सचर निकलकर सामने आया जिसमें कर्नाटका के अरबपति बिजनेसमैन की सांसें रोक दी थी और उनके बूढ़ी मां की जिंदगी बर्बाद हो चुके थे। तो चलिए बिना टाइम वेस्ट किए शुरू करते हैं आज की इस स्टोरी को, जो कि कर्नाटका के बिलियनर एक शख्स के साथ इतना बुरा व्यवहार किया गया। 29 जुलाई 2016 कर्नाटका के लोकल मीडिया में एक खबर ने अपनी जगह एक ब्रेकिंग न्यूज में सेट कर ली थी। कर्नाटका का मिलियनर बिजनेसमैन bhaskar shetty, जिनका बिजनेस कर्नाटका से लेकर सऊदी अरब तक हर जगह फैला हुआ था। bhaskar shetty कई सारे ग्रोसरी स्टोर चेन और होटल्स के मालिक थे और वो अचानक से गायब हो जाते हैं और उनकी बूढ़ी मां गुलाबी ने उनकी मिसिंग कंप्लेंट उडुपी के मणिपाल पुलिस स्टेशन में दर्ज करवा दी थी, क्योंकि उनके बेटे से उनका किसी भी तरह का कोई कांटेक्ट नहीं हो रहा था। लेकिन सबसे चौंका देने वाली बात यह थी, उस कंप्लेंट में यह था कि bhaskar की मां ने जो कंप्लेंट की थी उसमें जो प्राइम सस्पेक्ट बताए हुए थे वो कोई और नहीं बल्कि bhaskar की खुद की वाइफ यानी कि राजेश्वरी और एक एस्ट्रोलॉजर, इन दोनों को ही प्राइम सस्पेक्ट बताया गया। ये खबर बहुत ही तेजी से वायरल हो चुकी थी और पुलिस के ऊपर भी अब प्रेशर बन रहा था कि इतने बड़े बिजनेसमैन ऐसे कैसे गायब हो सकते हैं। कुछ दिनों की इन्वेस्टिगेशन और इधर-उधर भाग दौड़ के बाद पुलिस ने एस्ट्रोलॉजर को पकड़ लिया। पुलिस इंटेरोगेशन के दौरान एस्ट्रोलॉजर ने अपनी उंगली में एक डायमंड की रिंग पहनी हुई थी। वो उस रिंग को निकालकर खा लेता है ताकि उसकी वहीं पर ही मौत हो जाए और जो बाकी के कल्प्रिट्स हैं उनको पुलिस नहीं पकड़ पाई। जिसके बाद पुलिस ने उसे हॉस्पिटल में एडमिट करवाया और फिर जब वो स्टेबल हुआ उसके बाद उसने जो कुछ भी बताया उसे सुनकर पूरी मीडिया, कर्नाटका के लोग, bhaskar की मां गुलाबी और तो और पुलिस वाले सभी शॉक्ड रह चुके थे। दरअसल इस कहानी की शुरुआत तब हुई जब bhaskar और उसकी वाइफ राजेश्वरी, इन दोनों का जो बेटा था वो बहुत बीमार रहने लगा था। bhaskar बहुत ज्यादा अमीर था, उसकी वजह से उसने देश के कई डॉक्टर्स, टॉप डॉक्टर्स को नवनीत को दिखाया, बट स्टिल नवनीत ठीक ही नहीं हो रहा था। bhaskar और राजेश्वरी बहुत परेशान रहने लगे थे क्योंकि इतना पैसा हो जाने के बावजूद भी वो खुद को मजबूर समझ रहे थे। क्या फायदा है इतने सारे पैसों का जब हम अपने खुद के बच्चों को ही सही नहीं कर सकते, और अपने ही बेटे को अपनी आंखों के सामने तड़पता जब कोई इंसान देखता है तब वो यही सोचता है क्या फायदा इतना मिलियनर बिलियनर होने का, इतनी धन संपदा को इकट्ठा करने का। ये सब कुछ इनके माइंड में चल रहा था और अचानक ही एक रिलेटिव इनका सामने निकल कर आता है। उसने इन्हें कहा कि आप एक बार एक एस्ट्रोलॉजर को दिखाकर देखिए, मैं एक ऐसे एस्ट्रोलॉजर को जानता हूं, उसका नाम है निरंजन भट्ट, एक बार आप अपने लड़के को उसके पास लेकर जाइए, क्या पता वो आपके लड़के को ठीक कर दे। अब जो कि राजेश्वरी बहुत ज्यादा स्पिरिचुअल थी तो वो तुरंत bhaskar को ये बताती है और ये दोनों अपने बेटे नवनीत के साथ एस्ट्रोलॉजर निरंजन के पास चले गए और पहली बार में ही एस्ट्रोलॉजर निरंजन ने अपना कमाल दिखाना शुरू कर दिया। उसने कई सारे उपाय बताए, कई सारी पूजा पाठ करवाई, जिसके बाद नवनीत की हेल्थ धीरे-धीरे सही हो रही थी। वेल, यहां पर एस्ट्रोलॉजर का अभी तक इस फैमिली से जुड़ना बहुत पॉजिटिव था और ये ज्यादा दिन तक नहीं चलने वाला था क्योंकि निरंजन और राजेश्वरी इन दोनों के बीच में जो नजदीकियां थी वो बढ़ती जा रही थी। जैसे जैसे राजेश्वरी अपने बच्चे को दिखाने के लिए निरंजन के पास लेकर जाती, जितना वो निरंजन से मिलती उतना ही ये दोनों नजदीक आते जा रहे थे। वहीं पर जो bhaskar था वो अपने बिजनेस को लेकर सऊदी अरेबिया में ही थोड़े टाइम के लिए चला गया था, तो उसका यहाँ इंडिया में आना जाना थोड़ा कम हो चुका था। और वहीं दूसरी साइड ये दोनों आपस में बहुत ज्यादा मिलने जुलने लगे थे। bhaskar से दूरी ने राजेश्वरी को निरंजन के इतने करीब लेकर आ दिया कि ये दोनों कई बार बिना किसी काम के भी मिलने लगे थे। पहले तो दोस्त बने, दोस्ती जब गहरी होती चली गई उसके बाद दोनों एक दूसरे के प्यार में डूब चुके थे। राजेश्वरी और निरंजन के बीच में जो ये करीबियां बढ़ती जा रही थी, इसकी खबर अब धीरे-धीरे bhaskar तक भी पहुंचती जा रही थी। जैसे कि मैंने आपको बताया, bhaskar बहुत ज्यादा अमीर और काफी पहुंची हुई चीज थी, वो कोई नॉर्मल इंसान तो था नहीं, उसके कनेक्शन बहुत तगड़े थे। तो उसकी वाइफ किसी और के साथ मिल रही है, घूम रही है, उससे ये सारी चीजें ज्यादा दिन तक तो छुपी रह ही नहीं सकती थी। लेकिन फिर भी वो कुछ नहीं करता क्योंकि उसे सही मौके का इंतजार था कि कब वो दोनों को प्रॉपर सबूत के साथ पकड़ेगा ताकि राजेश्वरी किसी भी तरह का बहाना ना बना पाए। जैसे कि मैंने आपको बताया, राजेश्वरी बहुत ही स्पिरिचुअल टाइप की औरत थी। तो एक दिन उसने निरंजन के साथ प्लान बनाया कि वो निरंजन और उनका बेटा नवनीत ये तीनों वेस्ट बंगाल में मां काली की पूजा पर जाएंगे, जिसके बाद तीनों मां काली के दर्शन करने के लिए निकल गए। वेस्ट बंगाल में दर्शन करने के बाद इन तीनों ने मुंबई जाने का प्लान बनाया क्योंकि मुंबई में इनका एक रिलेटिव रहा करता था। मुंबई जाने के बाद नवनीत तो उस रिलेटिव के घर चला गया, लेकिन राजेश्वरी वहां नहीं गई। वो अपने लड़के को रिलेटिव के घर में छोड़कर ये दोनों राजेश्वरी और निरंजन एक बड़े सबसे अच्छे होटल में रूम बुक करते हैं और वहीं पर साथ में रहने लगे। वेल, bhaskar को इस बात की खबर अब लग चुकी थी कि इसकी वाइफ किसी पराये मर्द के साथ एक ही होटल में एक ही रूम में टाइम स्पेंड कर रही है। इसके बाद bhaskar के पास कुछ ऐसी पिक्चर्स पहुंच जाती है जिसे देखकर bhaskar की तो नींद हराम हो चुकी थी। उसे तो पता नहीं अब बहुत कुछ होने लगा था, वो बहुत कुछ माइंड में सोच चुका था। वो पिक्चर्स कैसी होंगी अब आप लोग बहुत अच्छे से समझ चुके होंगे। जो उनका प्राइवेट टाइम था, जो उसकी पत्नी होटल में टाइम स्पेंड कर रही थी, उन्हीं की वो पिक्चर्स थी। और bhaskar को यह भी पता चला कि राजेश्वरी इसके साथ सिर्फ टाइम ही नहीं बिता रही बल्कि इस पर कई सारे पैसे भी लुटा रही थी। उसको महंगे महंगे गिफ्ट्स देना, गाड़ियां गिफ्ट्स में देना, एक घर गिफ्ट में दिया गया। राजेश्वरी ने लिटरली निरंजन पर बहुत पैसा उड़ाया था। ये सारी बातें अब धीरे धीरे bhaskar को पता चल रही थी कि जिस familyu के लिए वो दिन रात मेहनत करके पैसा कमा रहा है, असल में वो पैसे तो कहीं और ही खर्च हो रहे हैं। ये सब देखकर bhaskar के अंदर जितना भी प्यार था अपनी वाइफ और बेटे के प्रति, वो सब अब नफरत में बदल चुका था, क्योंकि उसे समझ में ही नहीं आ रहा था कि उसका बेटा भी इस चीज में शामिल कैसे हो सकता है। इसी नफरत और ढेर सारे सबूत के साथ वो इंडिया वापस आ जाता है। अब उसके हद से बाहर सब कुछ निकल चुका था। वो अपनी वाइफ से फेस टू फेस मिल सके और सारी बातों को क्लियर कर सके, लेकिन bhaskar के साथ आगे जो होने वाला था वो उसने अपने सपने में भी नहीं सोचा था। इंडिया आने के बाद bhaskar अपनी वाइफ से मिलता है और उसे ये सारी चीजें बताता है कि उसे ये कैसे सारी चीजें पता चली, और वो सबूत, वो पिक्चर्स और बहुत सारे ऐसे सबूत थे जो अपनी वाइफ को दिखाता है। उसकी वाइफ पूरे तरीके से शॉक्ड रह चुकी थी कि आखिरकार bhaskar को ये सब पता कैसे चल गया। उसकी वाइफ यही सोच रही थी कि bhaskar तो सऊदी में था, उसे ये सब कुछ कैसे मिला, कैसे उसे पता चला। लेकिन शक एक ऐसी चीज है जो कि आपसे कुछ भी करवा सकता है। bhaskar को जब अपनी वाइफ के ऊपर शक हुआ तो वो अपने कॉन्टैक्ट्स को एक्टिव करता है, बहुत सारे कॉन्टैक्ट से मिलता है, बहुत सारे डिटेक्टिव से ये मिला। अपनी वाइफ के पीछे उन सभी डिटेक्टिव्स को छोड़ दिया गया जो कि उसकी वाइफ की हर एक पल की जानकारी उसके bhaskar को दे रहे थे। ये सारी बातें राजेश्वरी को बहुत ज्यादा सताने लगी थी कि राजेश्वरी का सच बाहर आ चुका है, लेकिन bhaskar अब उसे नहीं छोड़ेगा। अब क्या होगा कि अगर bhaskar राजेश्वरी को अपनी प्रॉपर्टी में से एक फूटी कौड़ी भी ना दे तो। ये सारी बातें राजेश्वरी के दिमाग में अपने आप ही आ रही थी। राजेश्वरी ने ये सारी बातें अपने बेटे नवनीत और अपने लवर निरंजन से शेयर की, तो उन दोनों को भी समझ में नहीं आया कि आखिरकार अब क्या किया जाए, क्या ये सच में अब सब कुछ खत्म होने वाला है, ऐसा क्या किया जाए जिससे पैसा भी ना जाए और हम एक साथ भी रह पाए। और फाइनली ऐसा ही होता है, जो राजेश्वरी का नाइटमेयर था जिसके बारे में वो सब कुछ सोच रही थी, वो रियलिटी में हो चुका था। bhaskar ने अपनी प्रॉपर्टी डिस्ट्रीब्यूट कुछ इस तरीके से करी थी कि उसकी प्रॉपर्टी bhaskar के बाद उसकी मां को जाएगी और अगर उसकी मां को कुछ हो जाता है तब भी वो प्रॉपर्टी की एक फूटी कौड़ी ना तो bhaskar के बेटे के पास जाएगी और ना ही bhaskar की वाइफ के पास। bhaskar कहता है कि उसकी जितनी भी बहनें हैं उनको bhaskar के 10% प्रॉपर्टी जाएगी। उसकी 3 बहनें थी तो 30% तो प्रॉपर्टी यहीं चली गई। जो बाकी 70% की प्रॉपर्टी थी, bhaskar का यह कहना था जो बाकी का 70% है वो मेरे भाइयों में बंट जाएगी। bhaskar के 3 भाई थे, इन तीनों में 70% अब प्रॉपर्टी बढ़ जानी थी। bhaskar का आगे यह कहना था मेरे जितने भी बिजनेस है वो भी मेरे सारे भाई ही बिजनेस को संभालेंगे, इन सब में से एक भी फूटी कौड़ी मेरे बच्चे और मेरी वाइफ के पास नहीं जानी चाहिए। ये सुनकर राजेश्वरी और नवनीत की सांसें रुक गई, क्योंकि उन्होंने जैसा सोचा था वो सच होने वाला था। तो उन्होंने सोचा कि ये वसीयत ऑफिशियल होने से पहले ही bhaskar का खेल खत्म कर दिया जाए। जी हाँ, bhaskar की जो वाइफ थी वो तो पैसे और प्यार के चक्कर में पागल हो चुकी थी, लेकिन bhaskar का इकलौता बेटा जिसकी जान बचाने के लिए bhaskar हर वो नामुमकिन चीज कर रहा था जो उससे हो सकती थी, हर पॉसिबल वो चीज ट्राई कर रहा था अपने बेटे की जान बचाने के लिए, वही बेटा आज bhaskar की जान लेने की प्लानिंग कर रहा था। 28 जुलाई 2016 का टाइम आया। bhaskar अपने ही एक होटल से, जिसका नाम दुर्गा होटल था, दुर्गा होटल से वो अपने घर की तरफ आ रहा था। घर में आने के बाद bhaskar नहाने जाता है और जब वो नहा के बाथरूम से बाहर आया तब वो अपनी आंखों के सामने अपनी वाइफ, अपना बेटा और एक एस्ट्रोलॉजर, वही एस्ट्रोलॉजर निरंजन को पाता है। इससे पहले कि bhaskar कुछ समझ पाता, तीनों ने bhaskar की आंख में पेपर स्प्रे से हमला कर दिया, जिससे कि वो नीचे गिर गया। जिसके बाद राजेश्वरी ने रोड से उसके सर पर वार कर दिया। फिर जबरदस्ती bhaskar को पेस्टिसाइड खाने पर मजबूर किया और उसके बाद bhaskar के हाथ और पैर दोनों को बांधकर bhaskar को बाथटब में डुबा दिया गया। और जब bhaskar की सांसें बंद हुई तब इन्होंने bhaskar की बॉडी को कार में डाला और निरंजन की बताई हुई जगह पर लेकर जाया गया। ये वही जगह थी जहां पर निरंजन हवन वगैरह ये सारी चीजें किया करता था। इन तीनों ने bhaskar की बॉडी को जहां ये हवन करते थे वहां पर फेंका, उसके ऊपर पेट्रोल घी जो था सब डाला। उसके बाद हवन की सामग्री की तरह ही bhaskar की बॉडी को जला दिया गया। और फिर आया 29 जुलाई का दिन। 28 जुलाई को इन तीनों ने bhaskar को निपटा दिया। 29 जुलाई को bhaskar की मां गुलाबी ने पुलिस कंप्लेंट फाइल कर दी और पुलिस ने फिर जल्दी से ही bhaskar को, निरंजन को अरेस्ट कर लिया था। उससे इंटेरोगेशन की और उसने बचने की भी बहुत कोशिश की, खुद को मारने की भी कोशिश की, लेकिन उसमें भी वो सफल नहीं हो पाया। और फिर एंड में उस एस्ट्रोलॉजर ने इन दोनों का नाम भी बता दिया। पुलिस ने नवनीत shetty और राजेश्वरी shetty को भी अरेस्ट कर लिया। इसके साथ साथ पुलिस ने निरंजन के फादर को भी अरेस्ट किया, क्योंकि उन्होंने सबूत मिटाने में इन तीनों की हेल्प की थी।
10 अगस्त 2016 पुलिस को बाले रिवर से वो सारे एविडेंस भी मिल गए जो कि इन लोगों ने वहां फेंके थे, जिसे पुलिस ने कलेक्ट किया और फोरेंसिक लैब में एग्जामिनेशन के लिए भेज दिया गया। पुलिस ने 300 पेजेस की चार्जशीट सबमिट करी कोर्ट के सामने, जिसके बाद Udupi principal district and session court ने 8 जून 2021 को राजेश्वरी shetty, नवनीत shetty और निरंजन को आजीवन कारावास की यानी कि उम्र कैद की सजा सुना दी थी। हालांकि इस बीच इन्होंने कई बार बेल के लिए अप्लाई भी किया, लेकिन हर बार उनकी इस दरख्वास्त को रिजेक्ट कर दिया गया। लालच ने राजेश्वरी को इतना अंधा कर दिया था कि उसे पैसों के अलावा कुछ दिख ही नहीं रहा था। और सबसे ज्यादा बुरा तो bhaskar को तब लगा होगा जब उसका खुद का बेटा उसके साथ ये सब कर रहा था, क्योंकि अपनी वाइफ से शायद उसे इतनी उम्मीद ना हो, लेकिन अपने बेटे से उसका बेटा कुछ ऐसा कर देगा ये bhaskar ने कभी भी नहीं सोचा था। पर क्या हो सकता था, बेटे ने भी पैसों को ही चुना और अपने बाप को मार दिया। हालांकि अब ये तीनों जेल में सड़ रहे हैं और bhaskar, जिसकी इन सब में कोई गलती नहीं थी, उसको अपनी जान गंवानी पड़ी, इस दुनिया को छोड़कर जाना पड़ा। तो ये थी पूरी कहानी कर्नाटका की। उडुपी में bhaskar की मां गुलाबी ने कंप्लेंट की थी, तब थोड़ा सा यह खुलासा हुआ था, क्योंकि bhaskar की मां गुलाबी को तो पहले से ही शक जा रहा था कि मेरे पोते ने और मेरी बहू ने ही ये सब कुछ किया होगा, तो इसीलिए उन्होंने कंप्लेंट की। पुलिस अपने इंटेरोगेशन करते, इन्वेस्टिगेशन करते हुए उन्हें इसका पता चला, एस्ट्रोलॉजर का, उसे पकड़ा गया, उसने खुद को मारने की कोशिश की लेकिन वो एंड में बचा लिया गया और उसने पूरी कहानी बताई कौन कौन शामिल था। तो बस ये थी पूरी कहानी। क्या आपने पहले कभी इस कहानी को सुना था या नहीं, मुझे कमेंट सेक्शन में जरूर बताइएगा। और अगर आज आप इस night files podcast चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, साथ में नोटिफिकेशन बेल आइकन को दबाना बिल्कुल मत भूलिएगा। मेरी Instagram आईडी आप लोगों की स्क्रीन के ऊपर है, इसका लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है, जाइए और जल्दी से Instagram आईडी को फॉलो कर लीजिए। खैर, पिछले वीडियो का शाउट आउट सारन प्राद एस एन शेर थाको, comment pick me to get a shout out in next video. मिलते हैं ऐसी ही एक और चौंका देने वाले इंटरेस्टिंग स्टोरी के साथ।